सर्दियों में मुनक्का दवाई का काम क्यों करता है? सर्दियों में शरीर को स्वस्थ और इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए लोग कई चीज़ों का सेवन करते हैं। इनमें से एक मुनक्के भी हैं। सर्दियों में इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो जाने की वजह से वायरल इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। कमज़ोर इम्यूनिटी की वजह से लोगों को खांसी, जुकाम, गले में खराश, बुखार आदि की शिकायत होने लगती है। सर्दी के मौसम में वायरल इन्फेक्शन से बचने के लिए मुनक्का सबसे बेस्ट है। मुनक्का न केवल मौसमी बीमारियों में छुटकारा दिलाती है, बल्कि इसके कई अन्य फ़ायदे भी हैं। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ मुनक्का खाने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं, क्या क्या नुकसान हो सकते हैं, इसमें कौन कौन से न्यूट्रिशियस वैल्यूज़ पाई जाती हैं और फ्रेंड्स इसमें कौन कौन सी बीमारियों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ में। और अगर आपने अभी तक unique Tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो फ्रेंड्स चलिए आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं मुनक्का में कौन कौन से न्यूट्रिशियस वैल्यूज़ पाई जाती हैं। मुनक्का खाने से तो स्किन तो ग्लो करती ही है, साथ ही वज़न भी कम रहता है। मुनक्के में एंटीबैक्टीरियल गुण, beta carotene, calcium, potassium, magnesium में कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए उपयोगी हैं। इसमें फाइबर और आयरन की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो व्यक्ति को कब्ज से निजात दिलाती है। मुनक्के में एंटीबैक्टीरियल गुण, beta carotene, calcium, potassium, magnesium समेत कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी हैं। मुनक्का आयरन और फाइबर से भरपूर होने की वजह से पाचन तेज करता है, जिससे पेट की आधी से ज़्यादा बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। मुनक्के में iron, folic acid, copper, vitamin B twelve जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर में खून को बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। इसीलिए मुनक्का खाने से शरीर में खून की कमी, एनीमिया जैसी समस्याओं से बचा जा सकता है। मुनक्के को रात भर पानी में भिगोने से उसमें मौजूद लोहे और फॉलिक एसिड जैसे तत्व और अधिक बढ़ जाते हैं। अब बात कर लेते हैं मुनक्का खाने से कौन सी बीमारी दूर होती है। आयुर्वेद में मुनक्के को सर्दी, जुकाम, खांसी और कफ दूर करने की सबसे अच्छी दवा माना जाता है। National institute of Ayurveda Jammu के डॉक्टर निखिल शर्मा के अनुसार munakka ki tasir ठंडी होती है, इसलिए इसे गर्मी के मौसम में ख़ास तौर पर खाने की सलाह दी जाती है। मुनक्का हमारी हेल्थ के लिए बेहद फ़ायदेमंद होती है। इस अगर आप इसका सही तरीके से सेवन करते हैं तो इसके आपको ढेर सारे फ़ायदे मिल सकते हैं। उनमें से छः बड़े फ़ायदों के बारे में यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। नंबर वन, हड्डियों को बनाता है मजबूत। मुनक्का में कैल्शियम होता है जो हमारी हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाता है। इसमें बोरान नामक एक तत्व होता है जो कैल्शियम को एब्जॉर्ब करता है और हमारे शरीर को हड्डियों तक पहुंचाता है। नंबर टू, इम्यूनिटी को बनाता है स्ट्रॉन्ग। सर्दियों में मौसमी बीमारी कमज़ोर इम्यूनिटी की वजह से होती है। रोज़ मुनक्का का सेवन करने से इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और हम वायरल इन्फेक्शन से लड़ पाते हैं।
नंबर थ्री, दूर होती है खून की कमी। डॉक्टर कहते हैं कि रोज़ आठ से दस मुनक्का खाने से शरीर में खून की कमी पूरी होती है। इसमें मौजूद आयरन एनीमिया को दूर करता है और बॉडी में खून को बढ़ाता है। साथ ही मुनक्के में मौजूद विटामिन ए, बीटा कैरोटीन आंखों की रोशनी बढ़ाने में मदद करते हैं। नंबर फोर, टाइफाइड में फ़ायदेमंद। हेल्थ एक्सपर्ट की माने तो रात के वक्त दूध में चार से पाँच मुनक्का उबालकर पीने से सर्दी जुकाम से राहत मिलती है। साथ ही ये टाइफाइड के बुखार में भी फ़ायदेमंद है। नंबर फाइव, वज़न घटाने में कारगर। मुनक्का शरीर में मौजूद फैट सेल्स को काटकर वज़न घटाने में कारगर है। वज़न घटने से भी शरीर की कई बीमारियां दूर होती हैं। नंबर सिक्स, पेट संबंधी समस्याएं नहीं होती हैं। मुनक्का डाइटरी फाइबर से भरपूर होता है। अगर आप खाली पेट मुनक्का खाते हैं तो ये पाचन को बेहतर बनाने और मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने में मदद करता है। भोजन से पोषक तत्वों के अवशोषण की प्रक्रिया को बेहतर बनाता है। यह आंत में अच्छे बैक्टीरिया को बढ़ावा देता है और कॉलन फंक्शन को सुधार करता है। इसके अलावा शरीर को डिटॉक्सीफाई करने में मदद करता है। इस तरह यह आपके पेट में गैस, सूजन, पेट फूलना, कब्ज़, अपच जैसी समस्याओं से दूर रखने में मदद करता है। अब बात कर लेते हैं खाली पेट मुनक्का खाने का सही तरीका क्या है। डाइटिशियन गरिमा के अनुसार बहुत से लोग गर्मियों में मुनक्का खाने से कतराते हैं क्योंकि munakka ki Tasir गर्म होती है, लेकिन आप गर्मियों में भी मुनक्का का सेवन कर सकते हैं। मुनक्का खाने से पहले सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप हमेशा भीगे हुए मुनक्का खाएं। मुनक्कों को रात भर पानी में भिगोकर रखने से उसकी गर्मी कम हो जाती है और पचने में भी आसान होती है। इसलिए यह आपको अधिक लाभ प्रदान करता है। ध्यान रखें कि पाँच से छः मुनक्का से ज़्यादा ना खाएं। मुनक्का में फाइटोकेमिकल होता है जिससे हर तरह की दांतों की समस्या दूर हो जाती है। रात को पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट मुनक्के खाने से मुंह के बैक्टीरिया को ख़त्म किया जा सकता है। मुनक्के दांतों को सेहतमंद रखने में मदद करते हैं। मुनक्का को कब और कैसे खाना चाहिए? रात को सोने से पहले एक गिलास दूध में पाँच से सात मुनक्के उबाल कर इसका सेवन करना चाहिए। ऐसा करने से नींद अच्छी आती है। यही नहीं, शरीर को इसका पूरा लाभ मिल पाता है। इसके अलावा आप मुनक्के को रात भर पानी में भिगोकर अगले दिन सुबह खाली पेट भी खा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं एक दिन में कितने मुनक्का खाना चाहिए। एक बार में पाँच से छः से ज़्यादा मुनक्का नहीं खाना चाहिए। वहीं पाँच साल से ऊपर के बच्चों को बात करें तो चार से पाँच से ज़्यादा मुनक्का नहीं खाना चाहिए। रोज़ाना आप इन मात्रा में खाते हैं तो आपको कोई समस्या नहीं होगी। अब बात कर लेते हैं मुनक्का किसे नहीं खाना चाहिए। मुनक्का में फाइबर की मात्रा अधिक होती है।
अधिक मात्रा में इसका सेवन करने से दस्त की समस्या हो सकती है। मधुमेह, हालांकि मुनक्का एक स्वस्थ नाश्ता है, लेकिन अधिक मात्रा में इसका सेवन करने से वजन बढ़ सकता है और मधुमेह होने का खतरा हो सकता है। फ्रेंड, चलिए आइए अब जान लेते हैं सावधानी के तौर पर अत्यधिक मात्रा में अगर आप मुनक्के का सेवन करते हैं तो इसकी कुछ साइड इफेक्ट यानी नुकसान भी आपको हो सकते हैं। मुनक्के के अधिक सेवन से शरीर में कैलोरी की मात्रा अधिक हो जाती है और आपका वजन बढ़ सकता है। मुनक्का के अधिक सेवन से मधुमेह, हृदय रोग और फैटी लीवर, कैंसर ही समस्याएं हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स, मुनक्के का आप एक सही मात्रा में ही सेवन करें जिससे कि आपको इसके स्वास्थ्य लाभ हो सके। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अपनी फ्रेंड्स और फैमिलीज़ में। और अगर आपने अभी तक unique Tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ मिलती रहें। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.